Hello guys, welcome back to my channel Primemom. मेरा नाम श्वेता है और मैं अपने ब्लॉग चैनल पे अपनी डेली लाइफ दिखाया करती हूँ। I think आप लोग ये मेरा फर्स्ट वीडियो देख रहे हैं। uh, देखिए, मैं एक गांव से बिलोंग करती हूँ। आप गांव देख सकते हैं, uh, यही गांव है मेरा। बेसिकली मैं बिहार से बिलोंग करती हूँ। मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ कुछ बात करने वाली हूँ। इसके पहले भी मैंने एक वीडियोस बनाया था आ, कि मेरे चैनल पे जो है वो मेरे ब्लॉग चैनल पे स्ट्राइक आ चुकी है। वो एक बड़ी यूट्यूबर हैं, उनका जो भी उन्होंने मुझे कमेंट किया वो मैंने थंबनेल पे लगा दिया है आ, कि आप लोगों को समझने में आसानी होगी। तो देखिए, ऐसा किसी भी क्रिएटर के साथ अगर हो रहा है तो उसे सबसे बड़ी बात, अगर वो अपनी मिस्टेक एज ए क्रिएटर मैंने मिस्टेक मान ली है, इसके बावजूद भी वो अपनी स्ट्राइक वापस नहीं ले रही हैं। और मैंने इसके पहले उनको मेल किया था, ठीक है, मेल का भी रिप्लाई नहीं दिया उन्होंने। उन्होंने रिप्लाई कब दिया? जब मैंने एक वीडियो बनाई और मैंने वीडियो को पब्लिश किया कि मुझे मेरे चैनल पे स्ट्राइक आ चुकी है और उन्होंने दे दिया है, तो अपनी स्ट्राइक वापस नहीं ले रही हैं। अगर वो वापस ले लेंगी तो मेरा चैनल बच जाएगा। इसके लिए रिक्वेस्ट मैंने जो क्रिएटर्स हैं, नए क्रिएटर्स, उनसे भी किया था और मैंने सब्सक्राइबर्स से भी रिक्वेस्ट किया था कि आप लोग मेरी हेल्प करो। देखिए, ये जो है आ, आ, छोटा सा फॉर्म में मैं आप लोगों को ये चीज़ बता दूं कि मैंने इस बड़ी यूट्यूबर को बस एक सोशल मैसेज दिया था कि अभी के टाइम में घर से बाहर निकलना सेफ़ नहीं है, खुद के लिए भी नहीं है और दूसरों के लिए भी नहीं है। बस इतना छोटा सा सोशल मैसेज था जिसके बिहाफ पे मुझे स्ट्राइक मिली है। देखिए, मैं यूट्यूब पे कोई नई नहीं हूँ। मैंने पहले भी यूट्यूब पे मैं लगभग डेढ़ साल से काम कर रही हूँ। मेरा एक और चैनल है प्राइम मॉम चैनल, वो चैनल ठीक ठाक चलता है। उस, उस चैनल पे फिफ्टी सेवन थाउजेंड सब्सक्राइबर रहे हैं मेरे। तो वहाँ जो भी मेरा कनेक्शन मेरे सब्सक्राइबर से अच्छा खासा रहा है, तो उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि एक ब्लॉग चैनल खोलो। तो मैंने ब्लॉग चैनल उनके ही अपने सब्सक्राइबर के बिहाफ पे खोला था, आ, क्योंकि वो लोग का ऐसा मानना है कि मैं बहुत सारे लोगों की हेल्प की हूँ। आप मेरे चैनल पे आ, मेरे सब्सक्राइबर हैं या फिर जो लोग मेरी वीडियोस देखते हैं उनके आप कमेंट्स देख सकते हैं। देन इस टाइम मैं बहुत प्रॉब्लम में हूँ क्योंकि जो मेरा चैनल है वो ख़त्म होने वाला है। देखिए, सुबह के अभी ग्यारह बज रहे हैं, मैंने अपने घर के काम कर लिए हैं और लेकिन मैंने ब्लॉग में कुछ दिखाया नहीं बिकॉज़ जब हमें लगता है कि चलो चैनल सेफ़ है, सब कुछ सही चल रहा है, तो थोड़ी सी चांसेस बनती है। लेकिन कितना टाइम क्या लगेगा मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि स्ट्राइक जब चैनल पे आती है तो चैनल ख़त्म हो जाता है, ये तो हम सभी जानते हैं। लेकिन बट जि जिन्होंने स्ट्राइक दी है अगर वो वापस लेते हैं तो चैनल बच जाता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो आप सभी समझ सकते हैं, अगर आप क्रिएटर हैं तो आप समझ सकते हैं कि कितनी मेहनत लगती है एक चैनल के लिए। तो मैंने उतनी मेहनत की है और आप मेरे चैनल को विजिट भी करके देख सकते हैं, दोनों ही चैनल को देख सकते हैं।
तो आप समझ सकते हैं कि अगर किसी क्रिएटर के चैनल पे स्ट्राइक आती है तो उसकी क्या स्थिति हो सकती है। जिस कारण मैं तीन चार दिन से अपने प्रेगनेंसी वाले चैनल पे मैं कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर रही थी, बट मेरे सब्सक्राइबर ने बहुत सारे कमेंट किए तो मैंने आज कुछ वीडियो बनाए हैं, अपलोड करूँगी, अब देखिए कब करती हूँ। लेकिन आ, फिर मैंने सोचा कि आप सबसे मैं इस टाइम बात करके बता देती हूँ कि देखिए क्या मेरी सिचुएशन हो गई है। इस तरह से किसी को नहीं करना चाहिए और मुझे समझ नहीं आ रहा कि अगर वो बड़ी यूट्यूबर हैं, अगर वो अपना स्ट्राइक वापस ले लेती हैं तो मेरा चैनल बच जाएगा। तो मैं आ, कहीं ना कहीं आप सब बोलते हैं कि मैं दूसरों की हेल्प करती हूँ, उसी बिहाफ पे मैं भी बोल रही हूँ कि आप गाइज आप सबकी मेरी मुझे बहुत हेल्प की ज़रूरत है, आप लोग मेरी हेल्प करें। आ, कुछ लोगों ने मुझे इस तरह का कमेंट किया कि आपने उनका नाम लिया तो चलो अच्छा है स्ट्राइक आया तो। देखिए इस तरह की अगर आ, सामने किसी ने भी अगर कोई गलती की है, किसी का नाम लिया है, ठीक है, अगर सामने वाला एज ए क्रिएटर मिस्टेक अपनी आ, मान रहा है तो उसे स्ट्राइक वापस ले लेनी चाहिए। ऐसा लोग अक्सर करते हैं। बहुत सारे लोगों का कहना होता है कि चलो ऐसे किसी के साथ भी अच्छा कर दिया जाता है। देखिए उसमें एक सोशल मैसेज था और कुछ नहीं था। और गाइज़ आप लोगों की सहूलियत के लिए मैं कमेंट बॉक्स के अंदर वो सोशल मैसेज का लिंक और चैनल पे स्ट्राइक आई है उसका भी लिंक, दोनों ही वीडियो का लिंक मैं कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप लोग चाहें तो वहाँ से चेकआउट कर लेना। और आप भी ये चीज़ देख लेना कि जो सत्ताईस को मैंने वीडियो अपलोड किया था वो वीडियो भी आप देख लेना कि आखिर मैंने उसमें गलत क्या बोला है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़, जो वीडियो में मैंने बताया है कि मुझे स्ट्राइक आई है, देन उस वीडियो का भी लिंक दे, दे रही हूँ, आप दोनों ही देख लेना कि मैं ठीक है किसी से भी मिस्टेक होती है अगर वो मान लेता है तो चलो ठीक है, उसके चैनल को बचाने के लिए मैंने कितनी रिक्वेस्ट की, बहुत बार, दो तीन बार मैं वीडियो बना के मैं सबसे बोल चुकी हूँ, बट कोई ये चीज़ मैं क्या कहूँ मुझे समझ ही नहीं आ रहा, क्योंकि जब वो यूट्यूबर है वो मानने को तैयार ही नहीं कि उन्होंने स्ट्राइक दिया है। देखिए एज it is मैं यहाँ पर बोलना चाहूँगी कि मेरे चैनल पर स्ट्राइक आई तो जो स्ट्राइक जब आती है तो आप चेकआउट करते हो तो उसमें नाम आता है कि इस यूट्यूबर ने, इस चैनल ने आपको स्ट्राइक दिया है। तो मेरे पास वो नाम आया हुआ है जिसका मैं थंबनेल पे मैं लगा चुकी हूँ, आप देख लिए होंगे। तो वो नाम आया हुआ है तभी मैं उनको बोल रही हूँ कि बार बार आप हटा लीजिए, लेकिन कोई अगर हटाना नहीं चाहता तो वो भी चीज़ क्लियर कर दे कि हाँ हम हटाना नहीं चाहते हैं, या फिर जो भी उनके मन में बात है वो कह सकती हैं। क्योंकि देखिए जो सोशल मैसेज था वो मैंने दिया, बहुत सारे यूट्यूबर ने उनको बहुत कुछ बोला था, जब जो कि मैंने वैसा कुछ भी नहीं बोला। आप, मैं अगेन बोल रही हूँ कि आप वो वीडियो वॉच कर सकते हैं। अब देखिए क्या है कि इस केस में आ, मैं घर में नीचे जा रही हूँ, इस केस में, इस सिचुएशन में आप बताइए मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि जो मेरी जो भी बात रही है वो मैंने आप लोगों के सामने रख दी कि मेरे चैनल के साथ क्या प्रॉब्लम हुई है, क्या है, जो भी है सब मैंने आप लोगों को बता दिया। अब ये है कि अब आप लोग ही मेरी हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि मेरे पास जैसा कि उन्होंने मुझे डायरेक्टली एक चीज़ मुझे कमेंट कर दिया कि आ, मतलब कि उन्होंने आ, उनका कोई वो चीज़ नहीं है, उन्होंने नहीं दिया है, वो ये चीज़ इस चीज़ के बारे में नहीं जानती हैं। मैं ट्राईपॉड में लगा रही हूँ, तो डायरेक्टली उन, उन्होंने जो उनकी, उनको अपनी बात जो कहनी थी वो मैसेज कर चुकी है। मैसेज अभी भी पड़ा हुआ है मेरे जिसमें मैंने बताया है कि चैनल पे स्ट्राइक है, उसमें आप कमेंट बॉक्स में आप देख सकती हैं। और देखिए, बहुत सारे लोग ऐसा कह रहे हैं कि आपको सोशल मैसेज भी नहीं देना चाहिए। देखिए, अभी के टाइम में लॉकडाउन चल रहा है हर जगह। आप लोगों को पता है कि एक जो सिंगर हैं कनिका कपूर, उनको भी बहुत सारे लोगों ने सोशल मैसेज दिया था। तो जो हर कोई, अगर कोई भी मिस्टेक करता है या फिर वो बड़ा हो या छोटा हो, अगर हम अपनी, हम जिस फैमिली में रहते हैं, अपने आस पड़ोस में, पड़ोसियों को भी ये चीज़ एज अ सोशल मैसेज दे देते हैं कि आप घर के बाहर मत जाओ, आप इतना ट्रैवल मत करो, अभी वो टाइम नहीं है। तो इस बात को जो मैंने बात बोली थी, इसको बीते हुए पाँच छः दिन हो गए, ये कोई नई बात नहीं है। इधर पाँच छः दिन के अंदर में गवर्नमेंट ने और सारे रूल्स भी किए हैं तो वो अलग बात है, लेकिन मेरी वीडियो जो थी वो पुरानी वीडियो है। तो उस चीज़ को बहुत सारे जो क्रिएटर्स हैं मुझे कुछ कुछ कमेंट्स कर रहे हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं कि नहीं स्ट्राइक आपकी जो है वो हट जाएगी। तो ठीक है गाइज, मैं अगेन आप लोगों से बोलती हूँ कि मेरी हेल्प करो, मेरी आ, कैसे भी करके मेरी स्ट्राइक को हटाओ, क्योंकि मैं बहुत परेशान चल रही हूँ। मेरे दो चैनल हैं जिसके कारण मैं एक और चैनल पे काम नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि कोई भी पर्सन अगर परेशान होता है तो उसकी सिचुएशन क्या हो सकती है। तो अगर वो मान ले कि हाँ मैंने दिया है वापस ले ले, तो तब तो सारा मैटर ही खत्म हो जाएगा। लेकिन बस गाइज आप लोगों से यही कहूंगी कि आप लोग रिक्वेस्ट करो कि वो चीज़ें जो स्ट्राइक है वो हटा दे चैनल से, नहीं तो नहीं हो पाता है चैनल, किसी का भी हो अगर स्ट्राइक आई तो वो खत्म हो जाती है। तो देखिए, कोई भी वीडियो बनाने से पहले मैंने उनको मेल किया था, जिस मेल का उन्होंने रिप्लाई नहीं दिया था। उसके बाद मैंने वीडियो बनाया, सोशल मीडिया पे शेयर किया कि मेरे चैनल पे स्ट्राइक है, इस यूट्यूबर ने दिया है। अब उनको ये चीज़ लगा कि अब तो इसने सबको बता दिया, तो अब वो मुझे मैसेज करें कि मैंने आपको नहीं दिया। तो देखिए, मुझे ऑलरेडी पता है आपने दिया है, तो आप मतलब इस तरीके से क्यों कर रही हैं, मेरा यही चीज़ आपसे कहना है। देखिए, किसी के साथ भी इस तरह से नहीं करना चाहिए। अगर आपको इतनी ही प्रॉब्लम है मेरी उस वीडियो से जिसमें मैंने आपको सोशल मैसेज दिया है, तो उस वीडियो को मैं डिलीट करने को तैयार हूँ। बस एक बार ये बोल दे कि हाँ स्ट्राइक ये अपनी वापस ले, या फिर बोल भी दे कि मैं ले रही हूँ वापस, तो मैं उस वीडियो को डिलीट कर दूंगी। क्योंकि ठीक है, अगर उस वीडियो से उनको प्रॉब्लम है तो मैं डिलीट कर सकती हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि मैंने इस चैनल पे अपना एक साल दिया है और इस चैनल पे लगभग पाँच हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो एज ए क्रिएटर आप समझ सकते हैं कि एक चैनल पे कितनी मेहनत लगती है और हर कोई जो भी वीडियोस बनाता है हर कोई मेहनत करके बनाता है। तो मैं यही चाहती हूँ कि बस मेरी जो मेहनत है वो वेस्ट नहीं जाए। तो कल के कल भी जो मैंने वीडियो डाला था उसमें मैं काफ़ी परेशान थी। तो मेरी कुछ फ्रेंड्स हैं जिन्होंने मुझे बताया कि नहीं चलो ठीक है हो जाएगा, वो वापस ले लेंगी, लेकिन देखिए अब तक वापस नहीं लिए हैं। अगर वो वापस लेती हैं तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को इन्फॉर्म करूंगी, आप सभी को। लेकिन गाइज अब मैं इस वीडियो को ख़त्म कर रही हूँ, उससे पहले मैं आप लोगों को एक ही चीज़ रिक्वेस्ट करूँगी, गाइज आप लोग मेरी हेल्प करो, As a creator, as a subscriber, as a viewer, आप जो भी हो मेरी हेल्प करो, क्योंकि मुझे ज़रूरत है। मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है इस चैनल को बचाने के लिए, इसलिए मैं बार बार वीडियो बनाकर आप सभी को इन्फॉर्म कर रही हूँ। बाकी जो जानकारी लेनी है उसके लिए मैंने कमेंट बॉक्स में दोनों वीडियो के लिंक दे दिए हैं, आप वहाँ से देख सकती हैं। चलिए मैं अगली बार जो भी होगा इन्फॉर्म कर दूंगी।